कैसे सुनी कबूतरो ने भगवान शिव से अमरकथा? क्या कथा सुनने के बाद अमर हो गए थे वो कबूतर? किसका प्रतीक है वो कबूतर? दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि भगवान शिव से कबूतरों ने अमरकथा कैसे सुन ली थी। चलिए जानते हैं। दरअसल एक बार माता पार्वती ने बड़ी उत्सुकता से भगवान शिव से ये प्रश्न किया कि ऐसा क्यों होता है कि आप अमर हैं और मुझे हर जन्म के बाद एक नए रूप में आकर फिर से सालों की कठोर तपस्या के बाद आपको प्राप्त करना होता है। जब मुझे आपको ही प्राप्त करना है तो फिर मेरी ये तपस्या क्यों, मेरी इतनी कठोर परीक्षा क्यों, और आपके कंठ में पड़ी यह परमुंड माला और आपके अमर होने का क्या कारण है? महाकाल ने पहले तो माता को यह रहस्य बताना सही नहीं समझा, लेकिन माता पार्वती के हट के आगे उनकी एक न चली। फिर क्या था, भगवान शिव ने मां पार्वती जी से गुप्त स्थान पर अमरकथा सुनने को कहा ताकि कोई भी उस कथा को न सुन सके, क्योंकि जो भी इस कथा को सुनता वो अमर हो जाता। इसी वजह से शिवजी मां पार्वती को लेकर किसी गुप्त स्थान की ओर चल दिए। सबसे पहले भगवान भोलेनाथ ने अपनी सवारी नंदी को पहलगाम पर छोड़ दिया। इसलिए बाबा अमरनाथ की यात्रा पहलगाम से शुरू करने का बोध होता है। आगे चलने पर चंद्रमा को शिवजी ने चंदनवाड़ी में अलग कर दिया और गंगा जी को पंचतरणी में, उसके बाद कंठाभूषण सर्पों को शेषनाग पर छोड़ दिया। इस प्रकार इस पड़ाव का नाम शेषनाग पड़ा। आगे की यात्रा में अगला पड़ाव गणेश टॉप कहलाता है। इस स्थान पर बाबा ने अपने पुत्र गणेश को भी छोड़ दिया, जिसको महागुणा का पर्वत भी कहा जाता है। पिस्सू घाटी में पिस्सू नामक कीड़े को भी त्याग दिया। इस तरह महादेव ने अपने पीछे जीवनदायिनी पांचों तत्वों को भी अपने से अलग कर दिया। इसके साथ मां पार्वती संग एक गुप्त गुफा में प्रवेश किया। कथा कोई न सुने इसलिए शिवजी ने चमत्कार से गुफा के चारों ओर आग लगा दी। फिर अमरकथा मां पार्वती को सुनाना शुरू किया। कथा सुनते हुए देवी पार्वती को नींद आ गई। भगवान शिव कथा सुनाते रहे। इस समय दो सफेद कबूतर कथा सुन रहे थे और बीच बीच में गूं गूं की आवाज निकाल रहे थे। शिवजी को लग रहा था कि मां पार्वती कथा सुन हुंकार भर रही है। इस तरह दोनों कबूतरों ने अमर होने की पूरी कथा सुन ली। कथा खत्म होने पर शिवजी का ध्यान माता पार्वती की ओर गया। शिवजी ने देखा कि पार्वती सो रही हैं तो कौन हामी भर रहा है। तब भगवान शिवजी की नजर उन कबूतरों पर पड़ी तो क्रोधित हो गए और उन्हें मारने के लिए तत्पर हुए। इस पर कबूतरों ने शिवजी से कहा कि हे प्रभु, हमने आपसे अमरकथा सुन ली है, अगर आप हमें मार देंगे तो अमर होने की यह कथा झूठी हो जाएगी। इस पर शिवजी ने कबूतरों को जीवित छोड़ दिया और उन्हें आशीर्वाद दिया कि तुम सदैव इस स्थान पर शिव पार्वती के प्रतीक चिन्ह के रूप में निवास करोगे। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। नमस्कार।